Hi honey bees, welcome to coffee bees. तो आपने एक प्रोमो देखा होगा Bigg Boss का, जहां पर कोई एक एक्टर है जो कि बोल रहा है कि वो कलर्स का बेटा है। वैसे तो ये स्टेटमेंट ही बहुत ज़्यादा <laughs> गलत है कि आप कलर्स के बेटे हो, अपने पिता के नहीं। फिर भी उनका मतलब है कि रियल लाइफ में वो कलर्स के बेटे हैं, क्योंकि उसने दो तीन शो किए हैं सेम चैनल पर, मधुबाला, एक इश्क एक जुनून और शक्ति अस्तित्व के एहसास की। और अभी और पिछले साल उन्होंने उदारिया में कैमियो किया था, सरताज का रोल था उनका। तो इसी वजह से वो अपने आप को कलर्स टीवी का बेटा बोलते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब मुझे तो पता है कि फिनाले में वो जाएंगे पक्का, क्योंकि वो जो चैनल है ना वो अपने स्टार्स को लेकर थोड़ा बायस्ड है। आप देखो विनिंग हिस्ट्री देखते जाओ, तेजस्वी प्रकाश जो कि बिल्कुल डिजर्विंग नहीं थी वो जीती थी। आ, उसके बाद जो रुबीना दिलैक थी वो भी डिजर्विंग नहीं थी। उसके उससे अच्छा अगर राहुल एग्जिट नहीं मारता तो रुबीना जीतती नहीं थी। और वो बहुत ज़्यादा मुझे वाना भी लगी कि मैं ही सच, मैं ही सही हूँ, I am right, I am always right type attitude जो रहता है ना वो, और अभी भी सेम ही एटीट्यूड है। मुझे बहुत ज़्यादा इरिटेटिंग सी लगती है सच बताऊँ तो। मुझे वो दो तीन लोग कभी भी पसंद नहीं आए, पता नहीं क्यों। एक तो वो, एक वो मौनी रॉय और एक और है रूपाली गंगुली जो अनुपमा कर रही है। ये लोग मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आते, मुझे पता नहीं चिढ़ होती इनको देख कर ही। तो आ, वो भी डिज़र्विंग नहीं थी मेरे हिसाब से, ना ही जो है तेजस्वी थी, लेकिन वो चैनल के फेसेस थे तो जीत गए वो लोग। सेम विवियन भी जो है उस चैनल का चेहरा है जाना माना, तो फिनाले तक तो वो पहुंच ही जाएगा। और जैसे पिछले सीज़न में मनारा के साथ you know baby sitting की गई थी, इस, इस सीज़न में वो किया जाएगा। और अगर हम बात कर ही रहे हैं जो उस चैनल के नेपो बेबीज़ की, तो कैसे भूल सकते हैं वन एंड ओनली मक्खी मैडम। <laughs> तो इनको कैसे भूल सकते हैं, ये भी तो उसी के चलते जीती थी। वरना सोचो श्रीसंत बहुत अच्छा खेल रहा था और भाई भाई पूरे सीज़न में बोल दिया भाई ये भाई वो, और पहुंच गई फिनाले में, और फिर तो जीतना ही था, जीत भी गई। फिर तू कौन मैं कौन हो गया, भाई को भूल ही गई, वो भी अनडिजर्विंग थी। प्रिंस नारूला वो भी बिल्कुल भी डिजर्विंग नहीं था, क्योंकि वो फेस था, उसने बहुत सारे शोज़ जीते थे सेम प्रोडक्शन हाउस के, इस वजह से उसको भी जिता दिया गया था। तो अब मुझे ना अंदर से फीलिंग आ रही है कि ये भी जीतने ही वाला है, क्योंकि इस टाइम पे इस सीज़न में इन लोगों ने ज़्यादा जो है ना इन्फ्लुएंसर्स और यूट्यूबर्स को नहीं शामिल किया है। तो है भाई कि जो मेकर्स है वो दो लोगों के प्रति बहुत ज़्यादा बायस्ड रहेंगे, एक तो विवियन, दूसरी जो वो एक्ट्रेस है शिल्पा शिरोडकर। शिल्पा शिरोडकर आपको पता ही होगा, गोपी किशन वाली, और एक मुट्ठी आसमान करके एक शो आता था, उसमें उन्होंने माँ का रोल किया था, मुझे याद है। वो शो का नाम एक मुट्ठी आसमान ही था शायद से। तो वो शो उन्होंने किया है जी टीवी का। लेकिन वो एक्ट्रेस है और उस वो जो साउथ के बहुत बड़े सुपरस्टार की साली साहिबा लगती है, तो उनको भी, उनके प्रति भी मेकर्स जो है ज़्यादा बायस्ड रहेंगे। और सलमान सर भी जो है अगर झगड़ा वगैरह होगा तो उनकी सारी गलतियों को माफ़ किया जाएगा, जैसे पूजा भट्ट के साथ किया। तो कहीं ना कहीं मेकर्स और जो होस्ट है वो इन दोनों के प्रति बायस्ड रहेंगे। होस्ट का तो खैर कोई वो नहीं रहता, और चैनल या प्रोडक्शन हाउस जैसे कहते हैं उनको करना पड़ता है। तो ये दोनों के प्रति ज़्यादा ही वो जो नरमाहट रहेगी इन लोगों के अंदर। विवियन की अगर मैं बात करूँ तो विवियन ने तीन शोज़ कर रखे हैं जो कि सुपर डुपर हिट है। मधुबाला एक इश्क एक जुनून, शक्ति अस्तित्व के एहसास की और प्यार की एक कहानी। ये तीन शो सुपर डुपर हिट हुए थे और विवियन को बहुत घर घर में पहचान दिलवाई थी। उससे पहले भी उन्होंने दो शो किए थे, लेकिन उससे खास उनको पहचान मिली नहीं थी, गंगा और कहानी घर घर की, लेकिन इतनी ज़्यादा उनको पहचान मिली नहीं थी। अब जब वो प्यार की एक कहानी शो कर रहे थे, उसी दौरान उनकी मुलाकात मुलाकात होती है उनकी फर्स्ट वाइफ से, यानी जो उनकी एक्स वाइफ है वाहबीज़ दोहरा दोराब जी, उनके साथ। अब उसी दौरान जो है दोनों को प्यार हो जाता है। पहले उनकी दोस्ती होती है, फिर प्यार हो जाता है, फिर 2013 में दोनों शादी भी कर लेते हैं। शादी के सिर्फ तीन साल बाद ही दोनों की रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा you know उतार चढ़ाव उनको देखने पड़ते हैं और उस हद तक उनका रिश्ता ख़राब हो जाता है कि दोनों अलग अलग रहने लगते हैं। लेकिन पब्लिकली वो दोनों एक्सेप्ट नहीं करते कि वो दोनों अलग हो गए हैं। अब बहुत सारी थियोरीज जो है उनके फैंस जोड़ने लगते हैं, बहुत सारी अटकलें लगती है कि वाबीज़ जो है उसका अफेयर चल रहा है एक्टर विपुल रॉय के साथ, जिस पर वाबीज़ ने बोल दिया कि भाई वो तो मेरा दोस्त है, और विवियन ने भी बोला कि आप कुछ भी मत बोलो, ऐसा कुछ भी नहीं है। आ, फिर जो है अचानक से 2017 में ये बात सामने आती है कि वाबीज़ ने दो करोड़ रुपए की एलमनी की डिमांड की है। 2017 में दोनों डिवोर्स के लिए भी फाइल कर देते हैं। अब वाहबीज़ इसके लिए ये बोलती है, वो डिनाई नहीं करती कि भाई मैं इकलौती थोड़ी ऐसे औरत हूँ जो कि एलमनी डिमांड कर रही हूँ, तो हर कोई कर रहा है और आप ये सब अटकलें लगा रहे हो, मेरा नाम किसी के साथ जोड़ रहे हो, ये तो बिल्कुल भी सही नहीं है। तो 2017 में तो दोनों डाइवोर्स के लिए फाइल करते हैं, बट उनका डाइवोर्स होता नहीं, क्योंकि विवियन जो है साफ साफ मना कर देता है एलमनी देने से कि मैं नहीं दूंगा, मेरी जमा पूंजी जो है सारी ज़िंदगी की मैं कैसे दूँ एलमनी में, तो वो साफ साफ मना कर देता है, जिस वजह से अटका रहता है। 2017 में दोनों ने डाइवोर्स के लिए फाइल किया था, लेकिन फिर भी उनका डिवोर्स हो नहीं पाता है। 2021 में जाकर जो है दोनों का डिवोर्स होता है, ऑफिशियली दोनों जो है अलग होते हैं। अब वो कैसे हुआ था, कैसे एलमनी किसने दी थी, वो मैं आगे आपको बताती हूँ। 2021 में दोनों अलग हो गए। 2022 में ही जो है विवियन ने nouran aly नाम की इजिप्टियन लेडी के साथ शादी कर और वो कन्वर्ट हो जाते हैं इस्लाम में।
विवियन कन्वर्ट हो जाता है इस्लाम में और उसने ये एक्सेप्ट भी किया। और फिर लोगों को पता चलता है 2022 में ही एंड के दौरान कि उनकी एक बेटी भी है चार महीने की। विवियंस की जो फीमेल फॉलोइंग है उनको बहुत ही बुरा लगा कि विवियन ऐसा कैसे कर सकता है, मतलब कि बिना किसी को इन्फॉर्म किए, मतलब एक होता है ना लगाव अपने फेवरेट स्टार के साथ, तो बहुत ज़्यादा उनको धक्का लगता है। और उसके बाद इंस्टाग्राम पे भी उसकी रीच अगर देखो तो एकदम घट जाती है, ज़्यादा उनके प्रोफाइल पे एंगेजमेंट दिखती नहीं है। विवियन की मम्मी और उनकी जो सिस्टर है, क्योंकि विवियन के मम्मी पापा का बचपन में ही डाइवोर्स हो जाता है, बहुत ज़्यादा नाराज़ हो जाता है। पहला रीज़न ये था कि वो जो लेडी थी वो उम्र में विवियन से काफ़ी बड़ी थी। दूसरा रीज़न ये था कि विवियन ने अपना धर्म बदल लिया था, वो क्रिश्चियनिटी को छोड़कर इस्लाम में कन्वर्ट हो गया था, तो उनकी मम्मी को और उसकी सिस्टर को थोड़ा सा भी अच्छा नहीं लगा था। अब बात करते हैं nouran aly. तो nouran aly जो है फॉर्मर इजिप्ट इजिप्ट की जो है एक पत्रकार थी। नौरान ने विवियन के जो फैन पेजेस होते हैं उनके द्वारा विवियन का इंटरव्यू लिया था। उनसे वो फेसबुक वगैरह पे बात करती थी कि मुझे विवियन का इंटरव्यू लेना है, और जब वो इंटरव्यू लेने जाती है विवियन का, उसी दौरान विवियन को वो पसंद आ जाती है और विवियन के पीछे तो वो पागल थी। nouran aly जो है वो ऑलरेडी शादीशुदा थी उस दौरान जब वो इंटरव्यू लेने गई थी, और उनका रिलेशनशिप भी काफ़ी लंबा चला था। अब ये जो nouran aly है उनका भी पास्ट है, उनकी शादी पास्ट में हो रखी थी मोहम्मद इकलौमी करके एक आदमी से जो कि बिजनेसमैन था, और नौरान की और मोहम्मद की दो बेटियां थी, आलिया और लैला, जो कि तकरीबन जब उनकी शादी हुई सात एक सात साल की बेटी थी और एक आठ साल की। नौरान ने विवियन के खातिर उन दोनों बेटियों को छोड़ दिया वहीं पे, और वो इंडिया आ गई विवियन से शादी करने के बाद। मिस्र में ही उन दोनों की शादी होती, निकाह होता है। और कहा जाता है कि वो जो एलमनी के पैसे थी, वो जो रकम थी, वो भी नौरान ने ही विवियन को दी थी, क्योंकि उस एलमनी के बगैर जो है ना तो उसका डिवोर्स होना था और ना ही विवियन और नौरान की शादी हो सकती थी। तो वो जो एलमनी की रकम थी, सारी रकम पे की थी नौरान ने, ताकि विवियन जो है उस रिश्ते से आज़ाद हो जाए और उसके साथ शादी हो जाए। उसके बाद तुरंत ही दोनों का बच्चा भी हो जाता है, बेबी गर्ल हो जाती है। तो इतनी ज़्यादा वो डेस्परेट थी विवियन के लिए। और विवियन था भी एक बहुत बेहतरीन गुड लुकिंग एक्टर, तो कोई भी उसका फ़ैन हो सकता है, लेकिन वो तो एकदम डेस्परेट थी। और यहाँ तक वो नहीं रुकती है, वो जब शूटिंग होती थी ना शो में तो वो सेट पे भी पहुँच जाती थी, और उसने क्लियरली मना किया था कि तुम कोई रोमांटिक सीन नहीं करोगे एक्ट्रेस के साथ। इसीलिए विवियन का आ, कोई भी रोमांटिक सीन नहीं था, जबकि शो रोमांटिक था सिर्फ तुम, वहाँ पे कोई भी ऐसा सीन नहीं था क्योंकि उसकी बीवी को बिल्कुल पसंद नहीं। और ऐसा पहली बार नहीं हुआ है। जब विवियन और वहबीज़ की एंगेजमेंट हुई थी ना, उस टाइम पे भी विवियन ने मना कर दिया था कि वो कोई रोमांटिक सीन नहीं करेंगे प्यार की एक कहानी में, सुकृति का कापड़ियाल की ऐसा कुछ नाम है उनका, उनके साथ कोई भी ऐसा रोमांटिक सीन नहीं करेंगे क्योंकि उनकी एंगेजमेंट हो गई है और वो अभी हाफ मैरिड है। तो अभी विवियन की ऐसी माइंडसेट है कि लड़कियां कुछ ज़्यादा ही इनसिक्योर थी, ये हम बता नहीं सकते।
अब शादी हो जाती है, बच्ची हो गई थी, लेकिन नौरान की जो है दो महीने पहले एक स्टोरी आती इंस्टाग्राम पे, dear ladies please don't rush into marriage, a single lady is better than a frustrated wife. जहाँ पर उनका ये कहना है कि शादी में जल्दबाजी मत करना, एक सिंगल औरत सही है फ्रस्ट्रेटेड वाइफ से। तो अच्छा, बोल कौन रहा है जिसने अपनी दो बेटियों को अबेंडन कर दिया शादी के लिए? हिपोक्रेट है लोग भाई। उसके बाद दोनों एक दूसरे को अनफॉलो कर देते हैं। बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी होती है कि भाई क्या हो गया ऐसा, तो एक साल में शादी हो गई, बच्चा हो गया, कन्वर्ट हो गया और अब जो है सब कुछ हो गया। उसके बाद दोनों जो है आपस में लड़ रहे हैं और एक दूसरे को अनफॉलो कर दिया। दो तीन महीने बाद वापस से एक दूसरे को जो है वो दोनों फॉलो करना शुरू कर देते हैं। अब विवियन की जो लाइफ है ना थोड़ी मिस्टीरियस है, वो एकदम इंट्रोवर्ट टाइप का लड़का है, कभी भी वो खुल के नहीं बताता है कि क्या चल रहा है उसकी ज़िंदगी में, तो हम ज़्यादा पता नहीं लगा सकते। तो इंटरेस्टिंग रहेगा Bigg Boss में विवियन को देखना और मैं एक्साइटेड हूँ क्योंकि पिछले आठ दस साल में जितना उसके बारे में नहीं पता चल पाया है, शायद इस शो में जानने को मिले विवियन के बारे में हमें कुछ। बाकी तो ज़्यादा एक्साइटेड नहीं हूँ, लेकिन इस बार Bigg Boss इंटरेस्टिंग होगा क्योंकि आप किसी के बारे में कुछ जानते ही नहीं हो, <laughs> जितने भी सदस्य है Bigg Boss के कुछ जानते ही नहीं हो, तब मज़ा आएगा ना भाई। क्या पता कोई जो है अच्छा निकल आए और ये सीज़न जो है सुपर डुपर हिट करा दे, क्योंकि बार बार क्या हो रहा है ना पिछले दो तीन साल से कि फुसकी बॉम्ब निकल रहे हैं। आप एक्साइटेड हो कि नहीं Bigg Boss के लेकर कमेंट सेक्शन में बताएगा। फिलहाल के लिए बस इतना ही।